Assalamu alaikum everyone, welcome to the Psychology Lectures. I hope you all are doing fine. My name is Asha Sadiqa and today we are going to discuss about Alfred Adler, individual psychology के फाउंडर हैं। अल्फ्रेड एडलर जो से हैं वो फरवरी सेवन वीना ऑस्ट्रेलिया में पैदा हुए थे और died in May twenty eight nineteen thirty seven Aberdeen United Kingdom. और इनके बच्चे चार थे जिनके नाम है अलेक्जेंड्रा, वैलेंटाइन, कुर्ट एंड कॉर्नेलिया। अच्छा, अब यहाँ पे क्वाइट है जो कि एडलर की है और एडलर की इस क्वाइट में उनकी Individual Psychology का रिफ्लेक्शन हमें मिल जाता है, उनकी थ्योरीज का रिफ्लेक्शन हमें मिल जाता है। The goal of the human soul is context, perfection, security and superiority. कि एक इंसानी ख्वाहिश क्या है, उसकी ख्वाहिश है कॉन्टेक्स्ट, परफेक्शन के हासिल हो, फ़तह हो, हर चीज़ परफेक्ट हो, बिल्कुल सिक्योरिटी वो महफूज हो, सुपीरियॉरिटी वो सबसे ऊपर हो, किसी से अपने आप को कम ना महसूस करे। और हर बच्चा अपनी ज़िंदगी में बहुत से ऑब्स्टिकल्स को फेस करता है और इसी तरह कोई भी बच्चा जो सा उन ऑब्स्टिकल्स को फेस किए बगैर भरा नहीं हो पाता। उसके बाद यहाँ पे कुछ टॉपिक्स हैं एडलर की लाइफ के बारे में, उसका चाइल्डहुड, एडोलसेंस, अडल्टहुड और वो कैसे एक अमेरिकन सेलिब्रिटी बना, इन चीज़ों को भी हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले अगर हम चाइल्डहुड के बारे में बात करें तो हमें देखने को मिलता है कि अल्फ्रेड अल्फ्रेड एडलर को रिकेट्स था। रिकेट्स एक विटामिन डी की डेफिशिएंसी होती है जिसकी वजह से हमारी बोन्स काफ़ी सॉफ्ट हो जाती हैं और फिर वो सॉफ्ट होके उन बोन्स का पोस्चर ख़राब होता है। तो उस पोस्चर को मेंटेन रखने के लिए बैंडेजिंग की जाती है, ठीक है। उस बैंडेजिंग में एक बच्चा इतने आ, मतलब कि एफर्टलेसली मूव नहीं कर सकता जिस तरह एक नॉर्मल बच्चा एफर्टलेसली मूव कर सकता है। तो एक तो ये बहुत बड़ी वजह थी एडलर की जेलसी की अपने ओल्डर ब्रदर से कि वो अच्छे से मूव कर सकता है, वो जैसा चाहे मूव कर सकता है, जबकि वो नहीं कर सकता। और इसी तरह एडलर को अब मौत का खौफ भी था। मौत का खौफ कैसे था कि तीन साल की उम्र में एक उसका छोटा भाई जो था वो फोत हो गया था, जो कि उसके उसके नेक्स्ट ही सोया करता था। और चार साल की उम्र में एडलर को भी निमोनिया हो गया था और उसने डॉक्टर को अपने बाप को कहते सुना कि आपका बच्चा जो है वो मर सकता है, ठीक है, your boy is lost, ये वर्ड्स कहते सुने थे। और इन चार लफ्ज़ों पे ही उसने डिसाइड कर लिया कि अगर वो बचा तो वो डॉक्टर ही बनेगा। उसके बाद अभी मैं आपको आगे भी बताऊंगी स्टोरी। डॉक्टर बन के एडलर ने काम भी शुरू किया इनक्योरेबल डिजीज़ पे और प्रिवेंटिंग डेथ और इन सब चीज़ों पे वो, लेकिन वो आगे है। अच्छा, उसके बाद फिर देखने में आता है कि एडलर पहले तो काफ़ी जब दो साल तक तो काफ़ी अपने बच अपनी माँ का लाडला रहा, पैम्पर्ड काफ़ी हुआ अपनी माँ से, लेकिन दो साल के बाद जब उसका एक यंगर ब्रदर आ गया तो एडलर को निगलेक्टेड फील होता था, रिजेक्टेड फील होता था। काफ़ी बायोग्राफर्स ऐसी बोलते हैं कि उसको रिजेक्टेड फील होता था, जिसकी वजह से फिर वो क्लियरली अपने फादर्स का फेवरेट बन गया, अपने क्योंकि उसकी मदर की तरफ से कहीं उसको रिजेक्शन फील होती थी, इसलिए वो अपने फादर का फेवरेट बन गया।
After becoming the father's favourite, अब एडलर की जेलसी फॉर ओल्डर ब्रदर तो स्टिल वहाँ पर ही थी जो कि विगोरियस थी, लेकिन हेल्दी थी। और एडलर ने अपनी इस जेलसी को नेगेटिवली एक्सप्लेन नहीं किया, वो इस जेलसी के बारे में अवेयर अवेयरनेस रखता था, इस जेलसी को मानता था और इसको काफ़ी पॉजिटिवली ही टैकल किया उसने। और इसी तरह उसने इस विगोरियस और हेल्दी चीज़ों की में अपने आप को इंगेज करने के लिए फ़िज़िकल एक्टिविटीज़ और स्पोर्ट्स को ज्वाइन कर लिया। लेकिन फ़िलहाल यहाँ पे यही है कि हिस्सा नहीं ले सकता था, इसलिए वो काफ़ी जेलस था। अब क्या हुआ कि यहाँ पे वो क्यों जेलस था, इस चीज़ को उसने एक्सप्लेन किया अपनी इस क्वाइट में। उसने इसने यहाँ पे बताया है कि जब मैं एक बेंच में बैठा होता था फुली बैंडेज्ड, क्योंकि मेरे रिकेट्स था और मेरी बोन्स को सीधा रखने के लिए मैं फुली बैंडेज्ड हुआ करता था, और मेरे बिल्कुल सामने मेरा एक हेल्दी एल्डर ब्रदर बैठा करता था जो कि चाहे तो वो कूद सकता था, चाहे तो वो भाग सकता था, वो चाहे तो जिस तरह चाहे उस तरह हिल सकता था एफर्टलेसली, लेकिन मैं मुझे तो एक मूवमेंट करने के लिए इतना एफर्ट और इतना स्ट्रेन डालना पड़ता था। और इस तरह फिर अगर हम चाइल्डहुड में देखें तो वो ये भी बताता है कि मैं किस तरह इन्फीरियर फील करता था अपने ब्रदर से, अपने अपने नेबरहुड के बच्चों से, क्योंकि वो हेल्दियर थे, वो एथलेटिक थे, और मैं मैं एक स्मॉल स्टेचर वाला, एक कमज़ोर, एक अनअट्रैक्टिव सा बच्चा। तो मुझे जो सा था, मुझे अपनी फ़िज़िकल लिमिटेशंस की वजह से बहुत ज़्यादा इन्फीरियरिटी फीलिंग फ़ील होती थी, ठीक है। यहाँ पे हमने ये भी बताया, लेकिन फिर उसने क्या अपनी लेगेसीज ऑफ इलनेसेस के बावजूद उसने फोर्स किया अपने आप को गेम्स और स्पोर्ट्स में ज्वाइन करने में, और उसने वो गेम्स और स्पोर्ट्स को ज्वाइन किया भी, और फिर मेहनत बहुत ज़्यादा की, और उसने सिर्फ एक चीज़ हार्ड वर्क बहुत ज़्यादा किया, और इसी तरह हार्ड वर्क के साथ उसने सेंस ऑफ सेल्फ एस्टीम और सोशल एक्सेप्टेंस हासिल कर ली। He also develop a fondness for the company of other people, कि उसको बहुत पसंद आने लग गया लोगों के साथ बैठना, क्योंकि उसको सोशल एक्सेप्टेंस फील हो रही थी। तो उसने वहाँ पे सोशबिलिटी का एक क्या कॉन्सेप्ट है, क्या रूल है, आ, आ, क्या एक रोल है सोशल सोशलेबिलिटी का हमारी सोसाइटी में, हमारी लाइफ में, और किस तरह ये हमें ग्रूम करती है, किस तरह ये हमें सेल्फ एक्सेप्टेंस, सेल्फ एस्टीम और सोशल एक्सेप्टेंस की फीलिंग हमें एक ग्रूमिंग ग्रूम्ड करती है, इस चीज़ को उसने फील भी किया और फिर अपनी थ्योरीज में इस चीज़ को एक्सप्लेन भी किया। उसके अलावा एडलर ने काफ़ी पर्सनैलिटी थ्योरीज दी हैं जिसमें उसने एम्फसाइज़ किया पीर ग्रुप्स में, चाइल्डहुड रिलेशनशिप्स में, childhood relationships with sibling and with outside the family कैसे होने चाहिए, और सिग्निफ काफ़ी ज़्यादा इसने सिग्निफिकेंस बताई कि जो उनसे रिलेशनशिप्स आउटसाइड द फैमिली होते हैं उसमें भी काफ़ी सिग्निफिकेंस होनी चाहिए, और यहाँ पे वो इन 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 सिग्निफिकेंस पे बिलीव भी करता था देन फ्रॉइड, ठीक है। और स्कूल फ्रॉइड और इसका एक ही था, दोनों ने सेम स्कूल ही अटेंड किया हुआ है, लेकिन एडलर इनिशियली काफ़ी अनहैप्पी और मीडियोकर टाइप स्टूडेंट था। इवन कि एडलर की टीचर ने रिकमेंड भी किया कि एडलर के फादर को रिकमेंड किया कि आप अपने बच्चे को ना किसी मोची के यहाँ शागिर्दी में दे दें, ठीक, जो कि एडलर को काफ़ी फ्राइटनिंग लगा, काफ़ी डरावना लगा। और एडलर जो मैथ्स में इतना बुरा था कोई हद नहीं, उसने परसिस्टेंट हार्ड वर्किंग के साथ इवेंचुअली अपने आप को एक top of the class student बनाया है फेलिंग स्टूडेंट से उठा के। मतलब हार्ड वर्क कुछ भी करवा सकता है, ऐसा कोई बात नहीं है कि अगर कोई बच्चा पीछे है या मीडियोकर है वो टॉप नहीं कर सकता, वो कर सकते हैं, बस हार्ड वर्क की बात है और उसने वो चीज़ की। उसके बाद चाइल्डहुड एडोलसेंस की अगर हम स्टोरी देखते हैं ना एडलर की, वो बिल्कुल एक चाइल्डहुड ट्रेजेडी की तरह है, जो कि टेक्स्ट बुक्स एग्जांपल्स में हमें मिलती हैं कि एक बच्चा जो वीकनेसेस के साथ था, इन्फीरियरिटी के साथ था, और लेकिन उसने फिर अपनी किस्मत खुद बनाई अपनी मेहनत से, हार्ड वर्क से। इसी तरह काफ़ी थ्योरीज कहते भी हैं कि ये जो सी है इन्फीरियरिटी फीलिंग्स जो सी हैं वो चाइल्डहुड की डेप्थ से ही एडलर उठाता है और बात करता है उन चीज़ों की। अब यहाँ पे एडलर ने ये चीज़ कही भी है कि वो लोग जो मेरा काम जानते हैं ना वो देख सकते हैं कि मैंने अपने कि किस तरह मेरे काम में मेरे मेरा बचपन में और मेरे काम में एक ही विज़न है कि जो मेरा बचपन था उसी विज़न में मैं उसी एक विज़न को अपने उसी व्यूज़ को अपने काम पे एक्सप्लेन करता हूँ, समझाता हूँ। उसके बाद अडल्टहुड में उसने अपना चाइल्डहुड एम्बिशस पूरा किया। <clears throat> उसने मेडिसिन रीड किया यूनिवर्सिटी ऑफ वीना से। अब ग्रेजुएट तो उसने as a mediocre academic record के साथ ही किया, <clears throat> लेकिन आफ्टर that उसने प्राइवेट प्रैक्टिसेस की ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट के तौर पे। ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट के तरह से फिर वो शिफ्ट हो गया जनरल मेडिसिन में। जनरल मेडिसिन में शिफ्ट होने के बाद वो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड था इनक्योरेबल डिसीज़ में। और मैंने यहाँ पे बात की थी ना <clears throat> कि नमूनिया रिकेट्स के वो जो असर हुआ था चार साल में, वो यहाँ पे एक बात आएगी, ये अडल्टहुड में बात आएगी कि यहाँ पे वो काफ़ी इंटरेस्टेड था इनक्योरेबल डिजीज़ में, डिस्ट्रेस्ड भी, लेकिन बाद में वो काफ़ी डिस्ट्रेस्ड हो गया क्योंकि वो हेल्पलेस फील कर रहा था कि कितना हेल्पलेस है, कि प्रिवेंट डेथ को प्रिवेंट करना कितना हेल्पलेस है, और पर्टिकुलरली यंगर पेशेंट्स में कितना हेल्पलेस है कि हम डेथ को प्रिवेंट कर सकें। तो इस वजह से फिर उसने आ, सोचा कि मैं क्यों ना स्पेशलाइज़ कर लूँ न्यूरोलॉजी और साइकेट्री में इसकी बजाय, और फिर वो मूव भी कर गया। और फिर उसको फ्रॉइड ने इनविटेशन दिया कि वो साइको एनालिस्टिक डिस्कशंस जो सी हैं वो ज्वाइन कर ले, और फिर 1902 में फ्रॉइड ने ज्वाइन भी की सिगमंड फ्रॉइड की साइको एनालिटिक डिस्कशन ग्रुप को, जो कि हर वेडनेसडे फ्रॉइड के घर में हुआ करता था। और इवेंचुअली फिर वो ग्रुप जो सा था वो ग्रो की ग्रो हो के वेना साइको साइको एनालिटिक सोसाइटी बन गई। लेकिन after serving as president of the group for a time, Adler ने काफ़ी उसमें थोड़ा बहुत उसको एज अ प्रेसिडेंट भी उसमें सर्व किया उस ग्रुप में, लेकिन फिर एडलर ने उस ग्रुप को छोड़ दिया क्योंकि उसको फ्रॉइड की थ्योरी से कुछ डिसएग्रीमेंट्स थी।
फिर उन डिसएग्रीमेंट्स की बेस पे उसने अपनी एक थ्योरी बनाई, ठीक है। वाइल एडलर ने जो से की रूल्स थे डेवलपमेंट ऑफ साइको एनालिसिस और ये वो इन सब पे का एक मेजर फिगर था। और जब वो उस उन स्कूल से निकल के उसने एक अपनी थ्योरीज बनाई और अपनी एक सोसाइटी बनाई 1912 में एक सोसाइटी ऑफ Individual Psychology बनाई और 1912 में सोसाइटी ऑफ Individual Psychology में वो एक फेमस अपनी एक पहचान बनाई। और इस दौरान उसने बहुत बार ये बातें भी की कि वो फ्रॉइड का कोलीग था, वो फ्रॉइड का कोई आ, मतलब वो एक होता है ना शागिर्द, डिसिपल, वो नहीं था, फॉलोअर नहीं था, बल्कि वो एक कुलीग के तौर पे ही काम करता था। और जब उनके आइडियाज़ मैच नहीं किए वहाँ पर ही उन्होंने अपने आइडियाज़ चेंज किए और अपनी रायें चेंज की। 1914 टू 1918 वर्ल्ड वार वन में उसने ऑस्ट्रेलियन आर्मी में काफ़ी ज़्यादा सर्व किया और उसके बाद फिर उसको गवर्नमेंट की तरफ से child counselling clinics in Vienna में स्पॉन्सर किए गए, ठीक है। तो उसने उनको ऑर्गेनाइज़ किया चाइल्ड काउंसलिंग काउंसलिंग क्लिनिक्स को इन वीना में, जो कि ऑर्गेनाइज़ करने थे उसने गवर्नमेंट की तरफ से, उसने वो सब कुछ वो सारा काम किया। और इन क्लिनिक्स में ही एडलर ने group training, guidance procedures, forerunners, modern group group techniques, therapeutic techniques, इन सबको इंट्रोड्यूस करवाया और इन सब पे काम हुआ। 1926 में फ्रॉइड ने एक फ़र्स्ट विज़िट किया था यूनाइटेड स्टेट में और वहाँ पे उसने एक पॉपुलर लेक्चर टूर्स किए थे। उन पॉपुलर लेक्चर टूर्स का काफ़ी इन्फ्लुएंस हुआ था सब में। और 1929 में फ्रॉइड वो सॉरी एडलर, अल्फ्रेड एडलर जो सा था वो मूव कर गया न्यूयॉर्क सिटी में। न्यूयॉर्क सिटी में मूव करने के बाद उसने अपनी Individual Psychology को मज़ीद डेवलप किया, मज़ीद प्रमोट किया। और इसी तरह काफ़ी बायोग्राफर्स लिखते भी हैं कि किस तरह जेनियलिटी, ऑप्टिमिज़म और वार्मथ जो से थे उन सबको जमा करके, इकट्ठे करके फ्रॉइड ने एक इंटेंसली एम्बिशियस ड्राइव जनरेट की। और फिर उस इंटेंसली एम्बिशियस ड्राइव से फ्रॉइड जो सा था किस तरह एक अमेरिकन प्रोमिनेंस साइकोलॉजिकल एक्सपर्ट बन गया। उसके बाद एडलर की काफ़ी किताबें, काफ़ी लेक्चर्स जो से थे वो नेशनल स्केल तक उनको रिकग्नाइजेशन मिली और वो अमेरिका's फर्स्ट पॉपुलर साइकोलॉजी और सेलिब्रिटी ऑफ the day बन चुका था। इसी तरह 1937 में जब वो काफ़ी थका हारा 56 लेक्चर टूर्स ऑफ यूरोप कर रहा था, 56 लेक्चर टूर ऑफ यूरोप कर रहा था, वहाँ पर ही उसको यूके में, स्कॉटलैंड में उसको हार्ट अटैक हुआ और हार्ट अटैक से वो मर चुका, मर गया। और इसी तरह यहाँ पे इसकी लाइफ स्टोरी होगी ख़त्म। अब हम मज़ीद वीडियोस बनाएंगे जिसमें मैं इसकी थ्योरीज़ की बातें करना शुरू करूँगी और इसका फ्रॉइड के साथ क्या गिला शिकवा और कैसे वो सारा एक जो एक काम शुरू हुआ था वो कैसा शुरू हुआ और कहाँ पे ख़त्म हुआ, इन इन सब चीज़ों को भी डिस्कस करेंगे। स्टे ट्यून, बेल आइकन को प्रेस कर दें, सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें एंड इसी तरह सपोर्ट करते रहें। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।